Welcome to new lesson. और इस लेसन में मैं आपसे बात करूँगा अबाउट कंटेंट। जी हाँ, अबाउट कंटेंट। जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि जो एसईओ है उसके लिए जो सबसे जरूरी चीजें हैं उसमें से एक है आपका कंटेंट। सो, आपने पहले भी सुना होगा कि कंटेंट इज द किंग, है ना। तो एसईओ में ये कंटेंट ही डिसाइड करेगा कि आप रैंक हो पाओगे या नहीं हो पाओगे। अब पहले क्या होता था गूगल पे कि आप बेकार कंटेंट डाल के भी रैंक कर सकते थे, but that's not the case at this moment. अब सपोज करो एक सिंपल सिचुएशन लो कि आपकी ये वेबसाइट है, ठीक है। इनफैक्ट वेबसाइट रैंक नहीं होती, हमने बात की थी क्या रैंक होता है, वेब पेज। आपका एक पेज है और इस पेज को आप गूगल पे रैंक कराना चाहते हो। अब एक बात बताओ, क्या आप अकेले हो जो कि अपने पेज को रैंक कराना चाहते हो? Answer is no. आपके अलावा लाखों लोग और हैं जिन्होंने वेबसाइट बना रखी है, वेब पेज बना रखे हैं, कंटेंट लिखा हुआ है। सो, अब गूगल के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो कि गूगल आपको क्यों दिखाए, उनको क्यों ना दिखाए। गूगल अल्टीमेटली क्या चाहता है, गूगल क्या चाहता है पहले तो ये समझो आप। गूगल चाहता है अच्छा यूजर एक्सपीरियंस। इसका मतलब क्या है? अब एक बात बताओ, गूगल कोई बार-बार क्यों यूज करता है? गूगल कोई बार-बार इसलिए यूज करता है कि वो जो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढ रहा है वो सॉल्यूशन उसको कहां मिलता है? गूगल के ऊपर। तो गूगल पे सर्च करता है, गूगल उनको वेबसाइट से रिकमेंड करता है जहां जाके उसे सॉल्यूशन मिलता है। अब अगर किसी बंदे को गूगल पे वो सर्च करे और उसको सही सॉल्यूशन ना मिले, उसके प्रॉब्लम्स के जवाब ना मिले, तो क्या लगता है आपको बार-बार गूगल यूज करेगा? Answer is no. और अगर वो बार-बार गूगल यूज नहीं करेगा तो किसका कस्टमर निकलेगा हाथ से? गूगल का। फिर गूगल को लॉस होगा, राइट? तो गूगल अल्टीमेटली चाहता है कि उसके यूजर्स का एक्सपीरियंस अच्छा हो, और यूजर्स का एक्सपीरियंस तभी अच्छा हो सकता है जब यूजर्स को उनके प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिले। और प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कैसे मिलेगा? थ्रू कंटेंट। ठीक है जी। तो आपको करना क्या है, आप जिस भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन दे रहे हो या जिस भी क्वेश्चन का आंसर कर रहे हो या जिस भी कीवर्ड के ऊपर आप कंटेंट लिख रहे हो, वो अल्टीमेटली यूजर की जो रिक्वायरमेंट है उसको सेटिस्फाई करना चाहिए। अगर आपका कंटेंट यूजर के रिक्वायरमेंट को सेटिस्फाई नहीं कर रहा, यूजर की नीड को सेटिस्फाई नहीं कर रहा, तो आपका कंटेंट कभी रैंक नहीं हो सकता।
तो ये बहुत ही जरूरी है कि आपका कंटेंट यूजर के सवाल, उसकी प्रॉब्लम, उसके जो भी वो ढूंढ रहा है उसको सॉल्व करे। ठीक है, एक और यहाँ पे सवाल उठता है कि काफी लोग कहते हैं कि भैया कितना बड़ा कंटेंट लिखना चाहिए, दस हजार वर्ड का, पाँच हजार वर्ड का, काफी इस पे रिसर्च भी आती रहती है। आप बहुत लोगों से सुनोगे कि भैया दस हजार वर्ड का कंटेंट होना चाहिए, पाँच हजार वर्ड का कंटेंट होना चाहिए। रिसेंटली गूगल ने एक जवाब दिया है एंड अकॉर्डिंग टू गूगल आप कितना बड़ा कंटेंट लिख रहे हो वो मैटर नहीं करता। अल्टीमेटली मैटर क्या करता है, तो मैटर ये करता है कि जो आप यूजर की प्रॉब्लम का सोल्यूशन दे रहे हो, क्या वो सोल्यूशन आप सही से दे रहे हो या नहीं दे रहे। अगर वो सोल्यूशन सौ वर्ड्स में हो सकता है तो सौ वर्ड्स, अगर वो सोल्यूशन देने के लिए आपको पाँच हजार वर्ड्स चाहिए तो पाँच हजार वर्ड्स, अगर वो सोल्यूशन देने के लिए दस हजार वर्ड्स चाहिए तो दस हजार वर्ड्स, राइट। अब अगर जस्ट लिख रहे हो कि भैया पेंसिल क्या होती है और इसको लिख दिया दस हजार वर्ड का कंटेंट, अनरिलेटेड कंटेंट जिसका कि यूजर के सवाल से कोई मतलब नहीं, तो कोई फायदा नहीं होने वाला। ठीक है जी, ये बहुत ही जरूरी चीज है जो आपको ध्यान में रखनी है। और जब आप कंटेंट लिखते हो तो खाली टेक्स्ट फॉर्मेट में कंटेंट नहीं डालना, आपको इमेजेस यूज करनी है। आप अगर उस कंटेंट के बीच में वीडियोस डाल सको जो कि आपके कंटेंट को और बेटर तरीके से एक्सप्लेन कर दे, तो आपको वीडियोस भी डालनी है। प्लस आपकी जो लैंग्वेज होनी चाहिए वो कैसी होनी चाहिए, इजी टू रीड। अब अगर आपका लैंग्वेज ऐसा है कंटेंट का जो कि बड़ा ही मुश्किल है, किसी को समझ नहीं आ रहा, तो अगेन उस कंटेंट का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि वो यूजर के अल्टीमेट प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पाएगा। ठीक है जी, तो एसईओ का फाउंडेशन क्या है, आपका कंटेंट। सो मेक श्योर आपका कंटेंट अच्छा है। अच्छा कंटेंट बनाने के लिए आपको यूजर के प्रॉब्लम के जवाब देने हैं और कंटेंट अच्छा और कैसे बना सकते हो, उसमें इमेजेस डालो, वीडियोस डालो, और वो रीड करने में आसान होना चाहिए, रीडेबल होना चाहिए। ठीक है, so that's it about the content. आगे के लेसन्स में मैं आपको समझाऊँगा भी कंटेंट स्टार्ट कैसे करना है लिखना, राइट। सो that's it. और, uh, फ्रॉम this video कल की जो लेसन है वहाँ से हम सीखेंगे कीवर्ड्स के बारे में, ठीक है, कि कीवर्ड्स कैसे रिसर्च करने हैं, क्या-क्या टूल्स हैं। सो दो तीन लेसन आपके कीवर्ड्स के ऊपर आएँगे, ठीक है जी। So that's it from today's video. आज की वीडियो में बस आपको एक चीज सीखनी थी कि कंटेंट की लेंथ क्या है, फर्क नहीं पड़ता, यूजर के सवाल का अल्टीमेटली जवाब देना चाहिए और कंटेंट आपको लिखना है विद इमेजेस, वीडियोस, और वो इजी टू रीड होना चाहिए। ठीक है, इतना ही है इस लेसन का crux. Thank you so much for watching this lesson. कल मिलेंगे।